हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? जॉब University चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपको पता हो कि एसएससी की कैलेंडर आउट हो चुकी है एंड बहुत सारे ऐसे एग्जाम्स थे जो 2021 में होने वाले थे, लेकिन पैंडेमिक के कारण नहीं हो पाए, तो उसे अब शिफ्ट कर दिया गया है। 2022 में वो सारे एग्जाम्स होंगे एसएससी के। तो यहाँ आप डिटेल में सारे एग्जाम्स देख सकते हो, उन्होंने सारा डिटेल डाला हुआ है कौन कौन से एग्जाम्स होंगे एंड एग्जैक्टली डेट्स डाला हुआ है कि इन किन डेट्स में आपके एग्जाम्स होंगे। अब अगर Banking Aspirants की बात करें तो Banking Aspirants में सबसे बड़ा डर था NRA CET का, क्योंकि जैसा कि आपको पता है कि NRA CET जब भी लागू होगा तो उसके बाद जो आपका बैंकिंग का जो भी IBPS के एग्जाम्स होते हैं या SBI के एग्जाम्स होते हैं, IBPSPO, IBPS Clerk या IBPS RRB PO and RRB clerk, तो इन सारे में जो पैटर्न अभी तक फॉलो हो रहा था Banking exams में उन सारे को चेंज किया जाएगा, सबको चेंज किया जाएगा। इसी के साथ जो स्ट्रेटजी रहेगी, यानी कि जो एग्जामिनेशन का जो प्रोसेस रहेगा, ये सारी चीज़ें चेंज की जाएगी। हो सकता है वो सिलेबस में भी कुछ मॉडिफिकेशन करे। तो अब इससे बहुत बड़ा डर था उन कैंडिडेट्स को जो ऑलरेडी एक दो साल से प्रिपरेशन कर रहे हैं, या वो कैंडिडेट्स जो अभी की पैटर्न को टारगेट करके 2022 में एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करें। ये अब डर खत्म हो चुका है, क्योंकि अब जैसा कि एसएससी का कैलेंडर अभी जो आया है वो आप देखोगे तो 2022 का पूरा ईयर है, इसी के साथ 2023 का भी बहुत सारा आप देखोगे कि वो डेट्स इंक्लूडेड है। इसका मतलब है कि NRA CET को लेकर बहुत ज़्यादा अभी डेवलपमेंट कुछ नहीं चल रही है। हालांकि जो अभी सरकार, जो डीओपीटी के अभी जो मिनिस्टर हैं, उनका कहना है कि 2022 में इंप्लीमेंट कर दी जाएगी, आ, लेकिन अगर आप देखोगे तो कोई भी उनकी कुछ वैसी प्लानिंग अभी तक नहीं की गई है, क्योंकि उसके लिए एक अलग से कमेटी बैठानी पड़ेगी, फिर वो डिसाइड करेंगे कि उसमें क्या-क्या इंक्लूड करना है, सिलेबस में पैटर्न क्या रहेगा, एग्जामिनेशन कैसे होगा, तो ये सारी चीज़ें डिसाइड करने में काफ़ी टाइम लगेगा। तो एक्सपेक्टेड है कि अगर NRA CET आती भी है तो 2023 के स्टार्टिंग में या 2023 के मिड तक आएगी। अब ये Banking Aspirants के लिए एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है कि उन्हें जो पुराना पैटर्न है उसी के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करना है, कुछ भी ज़्यादा चेंजेस नहीं करना है। जो प्लानिंग रहेगा, जो स्ट्रेटेजी रहेगी, वो पुराने पैटर्न के अकॉर्डिंग ही रहेगी। इसी के साथ एक और डेवलपमेंट है कि IBPS की कैलेंडर भी बहुत जल्द आने वाली है। तो IBPS की कैलेंडर जैसे ही आएगी आपको सारे एग्जाम्स के बारे में पता चल जाएगा कि कौन-कौन से एग्जाम्स होने वाले हैं एंड कब होने वाले हैं। और आप अगर प्रिपरेशन कर रहे हो ऑलरेडी, अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो 2022 को टारगेट करके, तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपने प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं किया है तो आप प्रिपरेशन कर दो, क्योंकि बहुत सारे एग्जाम्स होने वाले हैं, बहुत सारी वैकेंसीज आने वाली है एंड आप मेहनत करते रहो, प्लान्ड वे में प्रिपरेशन करो एंड आपका सिलेक्शन जरूर होगा। All the best.